आज हम खीर्य त syntीब करने के लिए पहले हमने चाबल को भीगार कर रखें और गैस पर हमने दूद चढ़ा दिया करणार होगाइए तो दूद भी गाड़ा हो गई है और आपको हम इसी तरह दबा कर एक दिखा देंगे तो चाबल 80% तक पकी है पूड़े पकी नहीं हुए है अभी तक तो पाके 20% इसी तरह हिलाते रहेंगे और पकते रहेंगे तो आम ने यहाँ पर डाल दिया किश्मिश फिर डाल देंगे क मरी खिर्वन के तयार हो गया